तो चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं चॉमिंग वो भी बिल्कुल स्टीट स्टाइल ये देखिए सबसे पहले मैंने ये सेमियो का पैकेट ले लिया ये बजार में से 20-25 शाय 30 रुपे का मिल जाता है और फिर एक साइड पर मैंने पानी गर्म रखने के लिए रख दिया तेल डाल दिया और उसके बीच नमक और ये सेमिया निकल गई है मैं इसको इसके बीची डाल दूँगी ये देखिए सेमिया जब तक उबल रही है तब तक हम अपनी एक सॉस त्यार करेंगे वो आपको एक ट्रिक है बिल्कुस शील स्टाइल बनेंगी उससे सबसे पहले मैंने केचप सॉस ले ली उसके बाद सोया सॉस फिर वेगिनर डालूँगी और फिर शेजवान सॉस अगर आपके पास शेजवान सॉस नहीं है तो अपरेट चिली सॉस भी डाल सकते हैं ये देखिए हमारी होगी त्यार और मैंने आपको एक और बात बतानी है म मैं अपनी क्रोक्री की वीडियो लेकर आऊंगी अगर कोई मेरे चैनल पर नया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले अगर एक वीडियो बनी तो एक डालूँगी दो बनी तो डो डालूँगी और क्रोक्री और मीरा की भी लेकर आऊंगी फिर धीर धीर अगर उसका रिस्प ज़्यादा उबालना नहीं है, यहां देखिए, यह सेमिया भी उबल चुकी है, इसमें मैंने तेल डाल दिया, नमक, मीरच, सब कुछ डाल देना है, अगर आपके और भी कोई वेजिटेबल खाते हो, तो वो भी डाल लीजिएगा, हरी मिर्च भी डाल दिया, सोस बचा कर रखिएगा, पतागोबी के बाहर डालेंगे, पतागोबी भी इसमें डालेंगे, और 80% तक बॉयल करनी है, दोनों चीज़ें, ज़्यादा नहीं बॉयल करनी, सेमिया भी और वेजिटेबल भी, नमक डाल दिया, और मिर्च डाल दिया, देखिए, पतागोबी डाल दि, और फिर वो, मैंने बोला था ना, बचा कर रखना सोस, वो डाल दि, और मैं अपने चैनल पर ट्रिक्स भी लेकर आऊंगी, कैसे हम अलम्यूनियम के बरतन साफ कर लेते हैं, कैसे जो कडाई बिल्कुल ब्लैक हो जात आउंगे आपको, बिल्कुल असान तरीके से ये देखिए, चौमिन बनकर हमारी हो गई त्यार, तो आप जल्दी-जल्दी से सब्सक्राइब कर लिए, आपके लिए ये चैनल बहुत बेनिफिट होने वाला है, वो भी सब्सक्राइब करें आप फ्री में, थैंक्यू पर व चौचिंक!